चंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिट्टी कहां की होना चाहिए किस जगहां पर बनाना चाहिए मिट्टी में कैसा जल मिलाना चाहिए जब शिविलिंग का निर्मान करें चंकर के शिविलिंग को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए उस तक का विधान शुमहा पु कियारे की मिट्टी ओ क्यारा मतलब समझियेगा जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो ऐसी जगहा का कोई भाग मिट्टी का लाया जाए जहां कोई गंदगी ना करी है श्यू महापुराण की कत्था कहती है देखो पिछले वर्ष के लागडाउन से लेकर अभी तक की जो कथाएं आप लोग सुने हैं उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए और कैसी मट्टी हो और उसमें पानी कैसा मिलाया जाए कैसा शिवलिंग तैयार करा जाए उसका विधान बढ़नन नहीं कर पाए पर बढ़। आख कथा निकलिए तो उसको सुने कियार की मिठी क्यार की मिठी मतलब जिस मिठी पर कोई गंदगी ना करी गए यो एसी जगा की मिठी बढ़ने के बाद थोड़ा पानी का सीचन कर दें अर्थात घर में लाएं तो इससे पहले मिठी को पवितर करे अपने घर मे गंगा जल रखा हो यमना जल रखा हो सरीयू जी का जल रखा हो उससे मिटी का सीचन कर दें मान लो अगर यह जल नहीं भी है तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डालकर मिटी का सीचन कर अगर इत्र भी नहीं है तो जल के अंदर थोड़ा सा दूद डालकर मिटी का सीचन कर द तूद भी नहीं है तो एक बेल पत्री जल के अंदर डालकर उस पानी का सीचन कर बेल पत्र भी नहीं है पीपल का पत्ता डालकर उसका सीचन कर दें पर मिट्टी पर घर में लाते से यह नहीं कि मिट्टी आज लाए और तुमको शिवलिंग कल बनाना है तो मिट्टी अगर ए जिस दिन घर में मिंटि ले कर आये हो। इस दिन ले कर भी फिर भल्य हुख तूंपर शिविलिंगग पंदरा दिन बाद बनाओ। हको आठ दिन बात बनाओ। दहस दिन बात बना। यत ses समय पर मिंटि का सीचन उस समय हो जागा। फिर कहा जिस दिन शिवलिंग का निर्मान करो उस दिन प्रातहा में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो ब्रह्म महुरत में मिट्टी को गला दो किस पानी से गलाना है उसका भी प्रमान उसका भी सास्त्रवंणन कर रहे हैं किस जल से गलाया जाए शिव महापुरान की कथा करती है अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है शाम को आप शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो तो अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होता है रसोई घर में जहां पानी भर कर रखते हो उसके नजदीक में एक कलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंद आजमान होते हैं शास्त्र करता है 33 कवटी देवता एक समय के लिए एक छण के लिए हमारे रसोई घर में प्रवेश करते हैं इसलिए रसोई घर को तुम पूरे घर को स्वच्छ रखो ना रखो पूरे घर को तुम साफ रखो ना रखो पर रसोई घर एकदम क्लीन होना चा आज के जमाने में तो फिर गया पर पहले जब मट्टी के चूले होते थे जब चूला बंद होता था तो उसको गीला करकर गोबर को या पानी में उसको गीला करकर एक कपड़े को गीला करकर पूरे चोके को रसोई घर को पहुचा जाता था मिट्टी का होता था तो भी उसको मो Nagasya कैज मए पार्थीव Кानिर्वान सावन के महीने में का शिरीव भनाते हैं तो नियम ध्यान दखिएगा लिंक पुराण से है इसका नियम क्या गुर्णाना क्या करना है क्षे को लाना है जलका चृता देना चृता जने तो देना घर में लेकर आये और जल का चीटा हो न जरूर हो ज़रूर शूर do दीन तक三 दिन तक मिट्टी रखी हुई है और उसके बाद अगर आठने पानी नहीं दिया है और आपने डारेक्ट मिट्टी को गला दिया और उसके बाद बनाया तो उसका कोई प्रमाण नहीं है जल कछी अब फिर उसको रख दें पंदरा दिन बाद बनाओ चार दिन बाद बनाओ तीन दिन बाद बनाओ दो दिन बाद बनाओ शिवलिंग जब बनाओ त स्कंदपुराण और अगनीपुराण इन तीनों से ले लिया गया बढणन किया गया जब उस कलश का जल हम डालते हैं तो उस कलश में पित्रों का भाव आजाता है अनपूर्णा का भाव आजाता है घर में लच्छमी का भाव आजाता है संपदा का भाव आजाता है पूरे 24 गंटे के अंदर एक छण के लिए रसोई घर में 33 कोटी देवता आते हैं, तो वो देवता का सारा भाव उस कलश के अंदर आ जाता है, और वो जल जब हम उस मिट्टी में मिलाते हैं, तो गंगा, यम, ना, सर्य, उसर, सोती, ये 33 कोटी देवता में, तो इन सब का आनंद उस चल चल में जाता है, और वो जल, जब हम मिट्टी में मिलाते हैं, तो मिट्टी पवित्र हो जाती है, SoOnly Whereas Adipati के सुिकार करने के लायग हो जती है, निर्मित करने के लाएग हो जती है. ते इसप recursos आपनेती में सबसे पहले शिबलिंग बनाने से पहले पात्र को पात्र जो होता है उसके नीचे बेलपत्र रखीजाते है क्या रखना है एक बेलपत्र शंकरक एक को जय लने पात्र जिस पे जहला जाएं स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप शंकर के शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो कोई साध्रन नहीं हो सकता स्वयम विदेश्वर आप विदेश्वर सहिता के अंत्रगत पड़ें कि ब्रह्मा रो विष्णू ब्रह्मा उपर जा रहा है भगवान विष्णू नीचे जा रहा है तो पता नहीं कर पा रहा है कि यहां चरण कहां पर है और शिश कहां पर है उसको जानी नहीं पार बस एक बेल पत्र साधरन भाव में बेल पत्र भी सीधा भाग और इस बेल पत्र की जो डंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली के अंतरगत जब आप शिवलिंग का अंदिर्मान करें उत्तर इसके उपर जो गलाई हुई मिट्टी है वो डाल दीजी और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरूप बनाना सबसे पहले नीचे की जलाधारी नहीं बना क्या बनाना है शिवलिंग का सुरूप बनाने के बाद उसी शिवलिंग के पास में और मिट्टी डाल लीजिए फिर जलाधारी का निर्मान के फिर जलाधारी शिवलिंग जलाधारी निर्मित हो गई शंकर जी का संपूर्ण परिवार शिवलिंग में रहता है आपको पहले भी का भगवान भूत अधिपति भूत इश्वर भगवान शिव का संपूर्ण परिवार शिवलिंग में पेले भी कथा मैं कहा आज फिर आपको वर्णन कर देते हुआ जे से यह जलाधारी हे गॉल यह चरण है यह शिवलिंग है को यह जो गोल भाग है जहां पर भगवान संकर का शिवलिंग रखा यह पारवती जी का हस्त कमल है जहां से पानी नीचे गिर रहा है इसके राइट भाग में श्री गणेज जी का इस्थान लेवत भाग में श्री कारती के जी का इस्थान बीच में जो एक मोटी सी लाइन होती है जलाधारी में वो पारवती जी के सुंदर पुतरी अशुक सुं सभल आते हो या आप स्रंगी से जल चड़ाते हो तो यह जो पानी कि रहा है यह संकर भग्वान की पाचकुत्रियां जया भिष्ऴरा शामरी बारी दोतली और देव यह जी की पाँच बेटियां और पार्वती अर्थात शिव जी के परिवार में आपको गनेजी की पूजन अलग करने जाने की जरुवत नहीं पड़ेगी कार्थी के पुजन अलग जाकर का उस जला धारी में संकर वीराज मांणे कुछ भी नहीं संकुण। और पूरा परीवार महाराज में भी बात आया ध्यान दीजिएगा जिस व्यक्ति को नीनद नावे रातरी को सोते समय टेबलेट खाने की जरुवत नहीं संकर भगवान की पाँच पुत्रियों का नाम लीजिए जया हाथ में जल लो पलंग पर बेठो जल हाथ में लिया जया आचमन कर लो विशहरा आचमन कर लो शामली बारी आचमन कर लो दव तली आचमन कर लो और देव आचमन कर लो यह संकर की जो पाँच पुत्रियां है यह एसी पुत्रियां है जो निंदरा देवी को लेकर आती है और हमें विश्राम का आनंद सुप्रदान कर लो हमरे नैनों पर विदाजमान कर लो हाँ यदि विवान नहीं हो रहा है शादी नहीं हो रही है, बहुत समय से लगन देख रहा हो, सादी नहीं हो रही है, बहुत समय से परिशान हो गए, कि विवाई नहीं हो रहा है, लड़की अठावी साल, तीस साल का लड़का हो गया, विवाई नहीं हो रहा है, कुछ मत करो, अश्टमी तिथी आए, तो असुक कर दो तीन महांगे में बीवात का हो जाता है मारत उसका इतना शुक सुन्दड़ी के उस हल्दी का इतना प्रमान में na 391 तरक्र आट इतना इतना प्रमाने मारत बगवान निर्मित करा शिवलिंग एक बर सब जितने भी टी पर यह समूख में कता सुन रहे हैं कि दश्बूक युटब पर सुन रहे हैं एक बर साथ में समझें वापिस निर्मान को शिवलिंग के निर्मान को मिट्टी लाए सवच जगा की जल का छीटा दिया रखा जब शिविलिंग बनाया तो एक तलश पानी पहले से दो घंटा आदा गंटा पंदा मिट बीस मिनिट पहले उसको रख दिया उसी पानी से उसको गीला करा गीला करने के बाद उसका निर्मान सबसे पहले बेल पत्री बेल पत्री के उपर मिट्टी मिट्टी के उपर रख कर शिविलिंग का निर्मान फिर जलाधारी का निर्मान और शिविलिंग का निर्मान पून होने के बाद में फिर बाबा का सुंदर भाव से अफशंगार करें अभी शेक करें पूजन करें और एक बात याद रखना प तो पार्थिव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसर्जन होना जरूरी है, हाँ, अगर कोई शिवरात्री का दिन है, तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो, हर्ताली का तीज का दिन है, पूरी रात रख सकते हो, बड़ी तीज है, छोटी तीज है, आप शिवलिंग बना में जलाशे में विसर्जन करें पानी में अपने पात्र को शिविलिंग को जब छोड़ें उस समय पर ध्यान दीजिएगा कि शिविलिंग की जल की धार है जिसका उत्तर की और जल की धार होती है विसर्जन करते समय वो जल की धार अर्था वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए और ठाली इस तरह से पकड़ें कि वो भाग हमको जब डालें तो वो भाग हमको दिखे थोड़ा सनन जा रहा है पानी में डालते समय और जब वो थो यह गर्त है शुब्ह पार्थिव शुलिंग का निर्मान करना और उसकी अराधना करके उसकी अराधना करना olsun पुजन करतें ऊंप पूजन भी करते हैं हमारा अप Fine का दिखो कि आप आए नहीं सुबा हो गई मेरी पूजा की थाली धरी की कि यु नहीं आए किस लिए बोगो हमेदी कना